हेलो दोस्तों, class eight math NCERT chapter number one rational number का exercise 1.1 हम सॉल्व करना सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है, पहला दिया हुआ क्या कि यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज फाइंड, यानी कि जब भी प्रॉपर्टीज आपको यूज करने के लिए बोले तो हमें क्या करना है, सबसे पहले डिवाइड वाला सॉल्व करना है, फिर मल्टीप्लाई वाला, फिर प्लस वाला और फिर माइनस वाला। देखिए ये प्लस माइनस में दोनों में हम कोई भी पहले कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले हमें क्या करना है, पहले डिवाइड वाला सॉल्व करना है फिर मल्टीप्लाई वाला। तो देखिए यहाँ पे तो डिवाइड इस क्वेश्चन में दिया नहीं है, तो क्या दिया हुआ, मल्टीप्लाई दिया हुआ। तो सबसे पहले इन दोनों को सॉल्व करेंगे, फिर इनको सॉल्व करेंगे। अब देखिए जैसे इनको सॉल्व करते हैं, यदि कैंसिल होने वाला रहे नंबर तो कैंसिल कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे थ्री और थ्री ये दोनों क्या हो जाएगा, आपस में कैंसिल हो जाएगा। और ये थ्री है, थ्री से ये कितने बार में जाएगा, कट होगा तो टू बार में। समझ में आया आपको। अब देखिए इनका मल्टीप्लाई करके हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इक्वल का साइन दे दिया हमने, माइनस टू और यहाँ पे फाइव बचा है तो माइनस टू बाई क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। समझ में आया आपको। अब देखिए प्लस फाइव बाई टू है तो प्लस फाइव बाई टू लिख लिया गया। अब यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस लिख दिया गया। अब देखिए यहाँ पे वन है और वन बाई फाइव बचा, वन बाई फाइव और ये टू है, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वन बाई टेन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब इनका हम एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम इनका क्या आएगा, जैसे हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम टेन आएगा। टेन जो है वो सभी के टेबल में आएगा। देखिए फाइव के भी टेबल में आएगा, टू के भी टेबल में आएगा और टेन के भी टेबल में आएगा। तो एलसीएम टेन हो गया। तो देखिए फाइव के टेबल में कितनी बार में टेन आएगा, तो टू बार में आएगा। तो टू से ऊपर क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू और टू आपस में मल्टीप्लाई होके माइनस फोर हो जाएगा। यहाँ पे माइनस का साइन है इसलिए माइनस कंसीडर करेंगे। और यहाँ पे देखिए प्लस है तो प्लस का साइन दे दिया हमने। टू की टेबल में कितनी बार में टेन आएगा, तो फाइव बार में। तो फाइव फाइव जा फाइव का फाइव आपस में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो गया। ये माइनस यहाँ पे साइन है तो माइनस कंसीडर कर देंगे। टेन टेन के टेबल में एक ही बार में आ रहा है तो एक हम ऐसे ही लिख देंगे। आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो ये देखिए ये प्लस ट्वेंटी फाइव है और ये माइनस वन और ये माइनस फोर, ये जब दोनों जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा, twenty five minus five by ten. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में से फाइव गया तो ट्वेंटी अपन टेन बचा। टेन से ये कितने बार में जाएगा, टू बार में जाएगा। तो टू इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखिए इस वाले क्वेश्चन में आप देखिए इसमें डिवाइड नहीं दिया हुआ है, मल्टीप्लाई दिया हुआ है। तो सबसे पहले मल्टीप्लाई वाले को सॉल्व करेंगे। देखिए मल्टीप्लाई यहाँ पे ये है और ये है, तो इनको हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं। यदि कैंसिल होने वाला है तो कट कर देंगे। देखिए थ्री थ्री यहाँ पे है, थ्री से कितने बार में कैंसिल हो जाएगा, टू बार में जाएगा। और ये है टू है, टू सेवन या फोर्टीन हो गया। समझ में आ रहा है। अब देखिए ये दोनों आपस में तो कैंसिल नहीं होगा, तो इसीलिए इनका मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, इक्वल हम लगा दिए यहाँ पे साइन, टू का थ्री में मल्टीप्लाई होगा कितना होगा, यहाँ पे माइनस है तो minus minus six by seven five जो कितना हो गया, थर्टी फाइव हो गया, यानी कि minus six by thirty five. यहाँ पे माइनस का साइन तो माइनस कंसीडर कर दिया हमने। यहाँ पे वन है, वन बाई कितना हो गया, टू टू आपस में मल्टीप्लाई होके वन बाई फोर। बहुत ही फोकसली समझिएगा आप इसे। प्लस यहाँ पे साइन का है, प्लस प्लस ले लेंगे। देखिए वन है, नीचे क्या है, सेवन और फाइव का मल्टीप्लाई है, तो सेवन फाइव जा वन बाई थर्टी फाइव। क्या होगा यहाँ पे इक्वल थर्टी फाइव और फोर है। जब इसका टेबल हम जैसे लेंगे, आप ऐसे भी कर सकते हो कि इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दोगे तभी भी क्या हो जाएगा, वो उसका एलसीएम बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे 140 हो जाएगा, 35 और 4 का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे 140 हो जाएगा, या फिर आप एलसीएम भी लेंगे तो इतना ही आएगा। तो देखिए 35 का टेबल में कितनी बार 140 आएगा, तो कितनी बार में आएगा, तो चार बार में आएगा। यहाँ पे दिखा हुआ चार बार में आएगा, तो ऊपर हम छह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स फोर से कितना हो गया, माइनस यहाँ पे साइन है तो माइनस कंसीडर करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फोर, यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस लिख लेते हैं। कितनी बार में ये चार के टेबल में, या फिर आप चार को कितनी बार इसमें भाग दोगे तो आएगा 140, तो 35 बार में। तो यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो 35 हो गया, प्लस ये 35 से कितनी बार में आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे कि 145 140 आएगा, तो फोर बार में करोगे ना, तो फोर यहाँ पे, फोर ऊपर भी मल्टीप्लाई करेगा तो फोर यहाँ पे हो गया। अब देखिए माइनस ट्वेंटी फोर और माइनस थर्टी फोर आपस में क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो फाइव फोर कितना हो गया, नाइन हो गया, और ये थ्री टू फाइव हो गया, तो यानी कि fifty nine minus fifty nine plus four by कितना हो गया, वन फोर्टी हो गया। समझ में आ रहा। अब देखिए यहाँ पे क्या हो गया, minus fifty nine plus four, यहाँ पे देखिए फिफ्टी नाइन में से फोर चला जाएगा, माइनस का साइन अधिक है तो माइनस ही कंसीडर किया जाएगा, तो माइनस फिफ्टी फाइव होगा। माइनस फिफ्टी नाइन में से फोर चला गया तो कितना माइनस फिफ्टी फाइव अपान कितना हो जाएगा वन फोर्टी। अब ये कितने से कट जाएगा आप बताइए, तो फाइव से आप देख रहे हैं, फाइव से वन वन बार में गया, और ये नीचे टू और एट जा कितना हो गया ट्वेंटी। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ गया, minus eleven by twenty eight क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखिए यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन दिया हुआ, क्या दिया हुआ, write the additive inverse of each of the following. तो देखिए इसमें क्या करना, एडिटिव इनवर्स क्या होता है, सबसे पहले आप एडिटिव इनवर्स को समझिए। ऐसे कोई भी दो नंबर जिन्हें जोड़ने पर, ऐड करने पर क्या है, जीरो आए। जैसे ए और प्लस बी हो गया, तो ए प्लस बी यदि दोनों जोड़ने पर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो वो क्या होगा, एडिटिव हमारा क्या होगा, इनवर्स होगा। आप समझ जाइएगा, समझ में आ रहा है, एडिटिव इनवर्स होगा। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हैं, देखिए यहाँ पे फाइव है, फाइव पे हम क्या जोड़े कि जीरो आ जाए, तो माइनस फाइव, फाइव प्लस यहाँ पे minus five is equal to क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस माइनस आपस में मल्टीप्लाई करेगा तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे टू बाई थ्री है, तो इसमें हम क्या जोड़ें कि ये जीरो आ जाएगा, तो यहाँ पे माइनस टू बाई थ्री जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। समझ में आया आपको? तो इसी तरीके से हमें क्या करना है, ये सारे के सारे सॉल्व करने हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ, पहला दिया हुआ टू बाई एट दिया हुआ है, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, तो इसका जो एडिटिव इनवर्स होगा वो क्या होगा, माइनस टू बाई एट होगा, क्योंकि आप इन्हें दोनों को जोड़ेंगे तो देखिएगा जीरो आ जाएगा। तो इसमें हम क्या जोड़ेंगे कि जीरो आ जाएगा, तो फाइव बाई नाइन आप जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब देखिए माइनस सिक्स बाई फाइव दिया हुआ है, ये थोड़ा सा लॉजिकल है, इसमें सोचना है। देखिए माइनस सिक्स बाई फाइव है, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, ऊपर है डिवाइड में तो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो सिक्स बाई फाइव बचा प्लस का, तो सिक्स बाई फाइव बचा, तो इसका आंसर क्या आएगा, एडिटिव इनवर्स क्या होगा इसका, तो माइनस सिक्स बाई फाइव। अच्छा क्वेश्चन है ना, ये मजेदार क्वेश्चन था। अब चलिए इसका आप सॉल्व करिए, इन दोनों का आप सॉल्व करिए। तो देखिए टू बाई माइनस नाइन है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं आंसर इसका, तो टू बाई नाइन हो जाएगा प्लस का। समझ में आया? देखिए नाइनटीन बाई माइनस सिक्स है, तो इसका क्या होगा, तो इसका भी नाइनटीन बाई सिक्स आंसर हो जाएगा। समझ में आएगा? तीसरा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, वेरीफाई that minus, और ये क्वेश्चन दिया हुआ फॉर, पहला ये और दूसरा क्वेश्चन ये दिया हुआ है। तो देखिए वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे माइनस और minus x is equal to x दिया हुआ है ना, तो इसका हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एडिटिव इनवर्स ध्यान में रखते हैं। तो एडिटिव इनवर्स अभी मैंने इससे पिछले में बताया था क्या होता है एडिटिव इनवर्स। तो एडिटिव इनवर्स किसी भी दो संख्याओं को जब हम आपस में जोड़ते हैं तो क्या होता है, जीरो आता है। समझ में आ रहा है? तो देखिए सबसे पहले हम इसका एडिटिव इनवर्स निकालते हैं। तो देखिए माइनस एडिटिव इनवर्स जैसे लेंगे तो क्या हो जाएगा, minus x is equal to minus eleven by fifteen होगा। एडिटिव इनवर्स निकालेंगे सबसे पहले, तो एडिटिव इनवर्स समझ में आ रहा है, हमें इसका एडिटिव इनवर्स निकालना है। उसके बाद क्या होगा, minus x is equal to minus eleven by fifteen हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा, यदि हम इसको और इसको ध्यान से समझिएगा, यदि हम माइनस वाले को और इसको जब हम आपस में जोड़ेंगे तो क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, क्योंकि एडिटिव इनवर्स और रियल जो रियल वाला जो नंबर दिया हुआ ओरिजिनल वाला, यदि दोनों को हम जोड़ते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है। तो चलिए जोड़ के देखिए, तो रख लेते हैं यहाँ पे। देखिए ये पहला वाला रखते हैं तो इलेवन बाई फिफ्टीन रख लिया हमने यहाँ पे, plus minus eleven by fifteen यहाँ पे रख लेते हैं, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन। तो इन दोनों का जोड़ने पर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, क्योंकि एडिटिव इनवर्स प्लस और प्लस और माइनस दोनों जोड़ने पर क्या आता है, जीरो आता है। समझ में आ रहा है? अब देखिए जैसे हम यहाँ पे रखेंगे तो इलेवन बाई फिफ्टीन है, अब माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन यहीं पे रहने दीजिए, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन यहीं पे रहने देते हैं ब्रैकेट में, और इसको इधर लेके जाते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन हो जाएगा, ये ब्रैकेट के बाहर रहेगा। तो देखिए अब हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर देते हैं, माइनस से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए या फिर डायरेक्ट आप साइन चेंज कर दीजिए। प्लस है तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, जैसे साइन चेंज करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो यहाँ पे इलेवन बाई फिफ्टीन हो गया। समझ में आ रहा है। अब देखिए यदि आप ध्यान से देखें यहाँ पे माइनस और माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन, यानी कि ये किसको दि, किसको दिखा रहा है, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन किसका वैल्यू है, तो माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन किसका है, माइनस एक्स का वैल्यू है। तो हम माइनस यहाँ पे लिख के माइनस एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन का वैल्यू क्या है यहाँ पे, माइनस एक्स है, तो माइनस एक्स, और यहाँ पे इलेवन बाई फिफ्टीन का वैल्यू क्या है, एक्स दिया हुआ है, तो एक्स। हेंस क्या हो गया, ये प्रूफ हो गया कि माइनस और minus x is equal to x. समझ में आया। यहाँ पे देखिए यही प्रूफ करने के लिए बोला था, यही प्रूफ करने के लिए बोला था ना, तो ये क्या हो गया, यही हमारा प्रूफ हो गया। इसको भी ध्यान से समझिए आप। अब देखिए यहाँ भी हम एडिटिव इनवर्स निकालते हैं, एडिटिव आप समझ जाइएगा आगे इनवर्स, समझ में आ रहा है। अब देखिए इस इन दोनों का, यानी कि इसको और इसका एडिटिव इनवर्स जब हम दोनों आपस में ऐड करेंगे तो क्या होगा, अभी मैंने बताया जीरो होगा। तो चलिए देखिए रख के यहाँ पे, तो माइनस यहाँ पे थर्टीन बाई सेवेंटीन, इसको हम क्या करते हैं, प्लस करते हैं थर्टीन बाई सेवेंटीन के साथ। कैसे थर्टीन बाई सेवेंटीन, देखिए यहाँ पे एडिटिव इनवर्स जैसे ही x है, x is equal to minus thirteen by seventeen दिया, इसका एडिटिव इनवर्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, minus x is equal to क्या होगा, थर्टीन बाई सेवेंटीन। यहाँ पे x है ना, अगर माइनस इसका निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, थर्टीन बाई सेवेंटीन होगा, क्योंकि यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा। अब देखिए इन दोनों को जोड़ने पर क्या आएगा, जीरो आएगा, जैसा कि मैंने बताया। अब देखिए यहाँ पे थर्टीन बाई सेवेंटीन ऐसे ही रहने देते हैं, पहला जो है इसको ध्यान में रखना है, सबसे पहले इसको ध्यान में रखते हुए सॉल्व करना है। तो देखिए थर्टीन बाई सेवेंटीन यहीं पर रहेगा, इसको हम उधर भेज देते हैं, क्या हो जाएगा, थर्टीन बाई सेवेंटीन इधर भी हो जाएगा। समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे दोनों जगह प्लस साइन है तो माइनस साइन क्या करते हैं, यहाँ पे दोनों जगह साइन चेंज कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा और यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा। समझे आप, यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा और यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे माइनस लिख लेते हैं, और ये थर्टीन बाई सेवेंटीन यदि आप ध्यान से देखेंगे तो किसका वैल्यू है, थर्टीन बाई सेवेंटीन, ये माइनस एक्स यानी कि एडिटिव इनवर्स का वैल्यू है, तो यहाँ पे माइनस एक्स हमने लिख दिया। अब ये क्या है, और माइनस थर्टीन बाई सेवेंटीन किसका वैल्यू है, minus thirteen by seventeen x का वैल्यू है, तो एक्स हमने क्या कर दिया, ऐसे लिख दिया। तो ये हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया।
अब देखिए चौथा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, find the multiplicative inverse of each of the following दिया हुआ है, तो यानी कि सबका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है। अब समझिए, देखिए स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि जनरली भूल जाते हैं कि एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या अंतर है। अब देखिए मल्टीप्लिकेटिव और एडिटिव इनवर्स दोनों कैसे हम समझें। देखिए मल्टीप्लिकेटिव मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखिए आधा अगर इसका हिस्सा देखें तो क्या होगा, मल्टीप्लाई से बना हुआ है, यानी कि मल्टीप्लाई। और एडिटिव किससे बना हुआ है, आधा हिस्सा उसका ये देखेंगे ऐसे ही तो वो एडिशन से बना हुआ है, यानी कि उसमें ऐड करना है और इसमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या है, जब दो संख्याओं का जब आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, समझ में आ रहा है, वन आना चाहिए। एडिटिव इनवर्स में क्या था कि जब हम दोनों संख्याओं का जब आपस में जोड़ते हैं तो क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। लेकिन मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या होता है, जब दोनों संख्याओं का जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आना चाहिए। समझ में आ रहा है। तो देखिए वन कैसे आएगा, यहाँ पे माइनस थर्टीन है, तो इसका जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा वो क्या होगा, क्या होना चाहिए। देखिए यदि माइनस थर्टीन यहाँ पे है तो into one by minus thirteen लेंगे तभी तो ये आपस में कैंसिल होकर क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पे माइनस थर्टीन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, तो वन बाई माइनस थर्टीन होगा। समझ में आया आपको। अब देखिए इसी तरीके से यहाँ पे देखिए माइनस थर्टीन बाई नाइनटीन दिया हुआ है, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, ये भी बहुत ही सिंपल है, नाइनटीन को ऊपर कर देना और माइनस थर्टीन को नीचे कर देना, तो इसका भी जब हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आएगा। समझ में आ रहा है। तो चलिए अब इन सभी संख्याओं का आप निकाल के बताइए कितना आएगा आंसर। video pause कर लीजिए फटाफट, आप इसको सॉल्व करके देखिए। चलिए यहाँ पे देखिए वन बाई फाइव है तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, क्योंकि जब हम आपस में इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, माइनस फाइव है और यहाँ पे माइनस थ्री है, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव और माइनस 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 आपस में कैंसिल हो जाएगा और फिफ्टीन हो जाएगा, प्लस में बदल जाएगा, तो फिफ्टीन बाई कितना हो जाएगा ये, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। अब देखिए फिफ्टी फिफ्टीन बाई फिफ्टी सिक्स का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा बताइए, तो इसको ऊपर कर देंगे और इसको नीचे कर देंगे तो फिफ्टी सिक्स बाई फिफ्टीन, यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। वैसे ही यहाँ पे माइनस वन है और माइनस टू है, इन दोनों को जब हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस में चेंज हो जाएगा, क्योंकि माइनस और माइनस का जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू बाई फाइव हो जाएगा। तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, इसको उल्टा कर देंगे जस्ट फाइव बाई टू, क्योंकि जब दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा और फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा। तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अब यहाँ पे देखिए ध्यान देने वाली बात यह है सिक्स में कि माइनस वन है। एक बात समझ लीजिए कि माइनस वन, माइनस वन और वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, सेम होता है, वही नंबर होता है। माइनस वन का माइनस वन ही होगा और वन का वन ही होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, name the properties under multiplication used in each of the following, यानी कि इस सभी में के कौन सी प्रॉपर्टीज का यूज्ड हुआ है उसे हमें क्या करना है, फाइंड करना है या फिर बताना है। देखिए यहाँ पे देखेंगे यदि आप तो माइनस फोर बाई फाइव और इसमें भी माइनस फोर बाई फाइव क्या है तो सेम दिया हुआ है। इसको ध्यान से देखिए तो ए है, मान लीजिए ए है ए इंटू वन और यहाँ पे वन इंटू ए, इस इस प्रॉपर्टीज का यूज किया गया है और लास्ट में जो इसका वैल्यू आया माइनस फोर बाई फाइव। जब भी ऐसे हो वन का यूज किया हो, आगे पीछे यूज किया हो और उसका वैल्यू वही आया हो सेम, तो इसमें जो आइडेंटिटी यूज किया गया है वो क्या है, one is the multiplicative multiplicative identity. समझ में आ रहा है? तो वन जो है वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, ये आप इसे लिख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया हुआ है, इसे यदि आप ध्यान से ऑब्जर्व करें तो इसमें आप क्या पाएंगे कि देखिए ये ए है और ये बी है, मान लेते हैं, तो ए और बी का जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इक्वल में क्या आ रहा है, इक्वल में क्या आ रहा है, तो यहाँ पे बी इंटू ए आ रहा है। जब भी इस तरह का आइडेंटिटी यूज हुआ हो तो उसे हम क्या कहते हैं, कम्यूटेटिविटी कहते हैं। समझ में आ रहा है? आप इसे लिख लीजिएगा, कम्यूटेटिविटी, कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टीज का यूज किया गया है। देखिए ये जो थर्ड दिया हुआ है, इससे पहले ही आपने पढ़ा है क्या कि जब भी, भी दो संख्याओं का आपस में मल्टीप्लाई करने पर वन आता है वैल्यू, तो वो क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है। समझ में आ रहा है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए six, multiply six by thirteen by the reciprocal of minus seven by sixteen. अब देखिए माइनस सेवन बाई सिक्सटीन का रेसिप्रोकल क्या होगा, तो जिन दो संख्याओं का आपस में मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है, वन वन फाइंड होता है, वो क्या हो गया, वो उसका रेसिप्रोकल होगा या फिर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा। तो देखिए माइनस सेवन बाई सिक्सटीन का रेसिप्रोकल क्या होगा, तो माइनस सिक्सटीन बाई सेवन होगा इसका रेसिप्रोकल। समझ में आया? अब देखिए क्या बोल रहा है कि सिक्स बाई थर्टीन में क्वेश्चन क्या बोला है, सिक्स बाई थर्टीन में reciprocal of minus seven by sixteen, यानी कि सेवन बाई सिक्सटीन का रेसिप्रोकल हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन दे दीजिए, तो मल्टीप्लाई किससे करना है, माइनस सिक्सटीन बाई सेवन। अब देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे हम आपस में तो क्या हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, अपन यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, और ये माइनस साइन है तो यहाँ पे माइनस माइनस साइन कंसीडर कर देंगे, तो यही क्या हो जाएगा, ninety six upon ninety one answer हो जाएगा। सेवन देखिए, tell what properties allows you to compute, questions दिया हुआ एस, ये क्वेश्चंस दिया हुआ, तो इसमें आपको क्या प्रॉपर्टी दिखाई दे रहा है, मान लीजिए इसको ए मानते हैं, देखिए ए इंटू यहाँ पे ब्रैकेट में क्या दिया हुआ, बी इंटू सी। अब एज यहाँ पे अगर इसको देखेंगे तो क्या दिया हुआ, ए इंटू बी ब्रैकेट में इंटू सी। समझ में आ रहा है? तो जब भी इस तरह का प्रॉपर्टीज यूज या यूज हुआ हो, ब्रैकेट क्या करा हो, आगे हो और फिर इसको पीछे की तरफ ले लिया हो, लेकिन सब वही नंबर्स रहे, सेम नंबर्स रहे, तो क्या होगा, इस प्रॉपर्टीज को क्या बोलते हैं हम, तो एसोसिएटिविटी। समझ में आ रहा है? एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टीज का यूज हुआ है, समझे आप। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है, is eight by nine the multiplicative inverse of y और why not. पूछ रहा है कि क्या इसका जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है ये है या नहीं है। तो देखिए आप क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आप क्या है, क्या पता ही है कि किसी भी दो नंबर का आपस में मल्टीप्लाई करने पर हमें क्या फाइंड हो, वन हो, तो वो क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है उसका। तो चलिए हम फाइंड करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे एट बाई नाइन है, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है कि नहीं, तो देखते हैं, चेक कर लेते हैं। मल्टीप्लाई का साइन देंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई है, तो देखिए एट वन जा एट हो गया माइनस में, और ये आपस में जुड़ जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस नाइन बाई एट। हमें क्या करना है, इसी को यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देखना है। तो देखिए माइनस नाइन बाई एट है, एट से एट कैंसिल हो गया, नाइन से नाइन कैंसिल हो गया, आंसर क्या आ रहा है, माइनस वन आ रहा है। लेकिन आपको ये पता है कि दो, जब भी दो संख्याओं का मल्टीप्लाई करने पर वन आए तो वही उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है। वन आना चाहिए, यहाँ पे तो माइनस वन आ रहा है, इसीलिए क्या होगा, ये नहीं होगा इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो इसका हम क्या लिखेंगे, because the product is not one, so that's is not multiplicative inverse. समझ में आ रहा है, इसका प्रोडक्ट वन नहीं है, इसलिए मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसका नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, इस 0.3 मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ इतना वाई और why not. समझ में आ रहा है? अब देखिए इसका भी वही सेम काम करना है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है और देखना है वन आ रहा है कि नहीं। यदि वन आएगा तो वो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा, यदि नहीं आया तो क्या होगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं होगा। तो चलिए ये देखिए 0.3 है, तो 0.3 में हम क्या करेंगे, इसको हम चेंज कर लेते हैं, फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, थ्री अपन क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। इसको जैसे हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री अपन टेन हो जाएगा, बिल्कुल। अब देखिए इसमें हम क्या करना है, थ्री थ्री जा नाइन और नाइन नाइन प्लस वन, तो ये क्या हो गया, टेन बाई थ्री हो जाएगा। तो हमें इसे टेन बाई थ्री मल्टीप्लाई कर देना है, टेन से टेन कैंसिल हो गया और ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, आंसर क्या आ गया, वन आ गया। तो ये इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा। तो इसके लिए हम क्या कर देंगे, yes, because क्यों होगा? तो इसका जो प्रोडक्ट है, इसका जो प्रोडक्ट है वो क्या आया, वन आया, इसलिए मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसका होगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, राइट, पहला दिया हुआ है the rational number that does not have a reciprocal, यानी कि एक ऐसा रेशनल नंबर बताना जिसका कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता है। तो इसका पहला क्या होगा, पहला का जो होगा वो जीरो होगा। जीरो क्या है, ये एक ऐसा रेशनल नंबर है जिसका कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता। देखिए जीरो का यदि हम रेसिप्रोकल अगर यदि हम ऐसे लेते हैं, यदि ऐसे लेते हैं तो इसका जो वैल्यू आएगा वो इन्फिनिट आएगा। समझ में आ रहा है? तो जीरो एक ऐसा रेशनल नंबर होता है जिसका कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता। दूसरा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, the rational number that's are equal to their reciprocal. तो ऐसा कौन सा रेशनल नंबर है जो कि अपने रेसिप्रोकल के इक्वल है। तो देखिए दूसरा का वैल्यू आंसर क्या होगा, कौन कौन से ऐसे रेशनल नंबर है जो कि उनके रेसिप्रोकल्स के इक्वल है। तो वन, वन क्या है, अपने रेसिप्रोकल के इक्वल है। देखिए वन बाई वन करेंगे तो इसका आंसर वन आएगा, माइनस वन लेंगे तो इसका भी माइनस वन का देखिए इसका भी आंसर क्या आएगा, माइनस वन आएगा। समझ में आ रहा है? तो the rational number that are equal to their reciprocal, तो ये माइनस वन और ये वन, ये क्या है, रेसिप्रोकल है जो कि अपने अपने ही इक्वल है रेशनल नंबर के। समझ में आया? अब देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या बोला, the rational number that is equal to its negative. ऐसा कौन सा रेशनल नंबर है जो कि अपने निगेटिव के इक्वल है, तो वो जीरो है। देखिए जीरो क्या है, अपने प्लस के भी इक्वल है और माइनस के भी इक्वल है। जैसे कि चार में, ये थर्ड का आंसर मैं बता रहा हूँ, देखिए चार में यदि हम प्लस जीरो करें तो भी चार ही आएगा और चार में यदि माइनस जीरो करें तो भी चार ही आएगा। तो ये एक ऐसा रेशनल नंबर है जो कि अपने निगेटिव्स के इक्वल है। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिल इन द ब्लैंक्स। पहला क्या दिया हुआ है, जीरो हैज, यहाँ पे रेसिप्रोकल डॉट, यहाँ पे क्या होगा, तो जीरो हैज नो रेसिप्रोकल। समझ में आ रहा है? जीरो का कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता है। दूसरा क्या दिया हुआ देखिए, the number and are their own reciprocal. तो अभी हमने क्या पढ़ा यहाँ पे कि one and minus one are their own reciprocal, यानी कि वो खुद के ही रेसिप्रोकल होते हैं और कोई नहीं होता है। समझ में आ रहा है? तीसरा देखिए क्या है इसका, तो the reciprocal of a minus five is क्या, माइनस फाइव का रेसिप्रोकल क्या होगा, तो वन बाई माइनस फाइव। समझ में आ रहा है? वन बाई माइनस फाइव इसका क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा। Reciprocal of one by x where x not is equal to zero. देखिए तो reciprocal of one by x, तो reciprocal of one by x क्या होगा, तो एक्स होगा। समझ में आया आपको? अब देखिए यहाँ पे पांचवा क्या दिया हुआ है, the product of two rational number is always a rational number. समझ में आ रहा है? तो पांचवा का रेशनल नंबर होगा, the product of two rational number is always a rational number. जैसे कि टू बाई फाइव है तो इसका और फोर बाई थ्री है, इसका प्रोडक्ट क्या होगा, रेशनल नंबर ही होगा, फ्रैक्शन में ही होगा, पी बाई क्यू और Q not is equal to क्या होगा, जीरो होगा। समझ में आ रहा है? सिक्स क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, the reciprocal of a positive rational number is positive. बिल्कुल कोई भी पॉजिटिव रेशनल नंबर है तो उसका जो Rational number जो होगा वो भी पॉजिटिव आएगा।
तो फ्रेंड्स इसी के साथ यह चैप्टर समाप्त होता है। तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के नेक्स्ट video अपडेट्स के लिए और सारे अपने चैप्टर्स के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।